Assalamu alaikum students, I hope you all will be fine. Today we are going to start our second type of factorization which is AC plus AD plus BC plus BD. Previous lecture में हम लोगों ने फैक्टराइजेशन की फ़र्स्ट टाइप सीखी थी जिसमें हम लोगों ने टू और थ्री टर्म्स जितनी भी हमें एक्सप्रेशन में टर्म्स होंगी उनमें से कॉमन लेना सीखा था। आज हमारी है सेकंड टाइप ऑफ फैक्टराइजेशन, इसको हम लोग समझेंगे, then इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं example number four, factorize three x plus c x plus three c plus c square. सबसे पहले हम लोगों ने इन चारों टर्म्स को देखना है कि इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है या नहीं। अगर इन चारों टर्म्स में से कुछ कॉमन आ रहा होगा तो हम उसको पहले कॉमन ले लेंगे, then इसको आगे सॉल्व करेंगे। लेकिन जैसे आप लोगों को नज़र आ रहा है यहाँ पर three x, c x, c three c और सी स्क्वायर है, यानी कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं है जो इन चारों टर्म्स में हो तो हम जो हम जो कि हम कॉमन ले सकें। तो हम क्या करेंगे कि इनके हम पेयर बना लेंगे। फर्स्ट टू टर्म्स का पेयर बन जाएगा और then हमारी जो लास्ट टू टर्म्स है उनका पेयर बन जाएगा। हमने पेयर बनाते हुए एक बात का ख़ास ख्याल रखना है कि जो हम पेयर बना रहे हैं उसमें से कुछ ना कुछ कॉमन लाजमी आए। अगर कॉमन नहीं आएगा तो हम उन जो ये जो सारी टर्म्स हैं उनको हम रीअरेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने पेयर बनाया three x plus c x, इसमें से क्या कॉमन आ सकता है? इसमें से एक्स कॉमन आ सकता है। जब हम मैं थ्री एक्स में से एक्स कॉमन ले रही हूँ तो मेरे पास बचेगा three plus as it is रहेगा, सी एक्स में से जब मैं एक्स कॉमन ले रही हूँ तो मेरे पास बचेगा सी प्लस यहाँ पर ऑलरेडी है three c plus c square में से हम लोग सी कॉमन ले सकते हैं तो अंदर बचेगा three, then plus as it is रहेगा और सी स्क्वायर में से एक सी मैं कॉमन ले लिया तो बाकी मेरे पास बचेगा एक सी। अब यहाँ पर हमारे पास जो टर्म्स बनी है हमने उसको ये पूरी टर्म को एक कंसिडर करना है और इस पूरी को एक कंसिडर करना है। अब अगेन इसमें से कॉमन आ रहा है, इसमें से क्या कॉमन आ रहा है? इन दोनों टर्म्स में से थ्री प्लस सी कॉमन आ रहा है। जब हम थ्री प्लस सी कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास बचेगा एक्स प्लस सी, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। Then हमारी है example number five, factorize two x square y minus two x y plus four y square x minus four y square. सबसे पहले हमने इन चारों टर्म्स को अच्छे तरीके से देखना है कि इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है या नहीं आ रहा है। इन चारों में टू वाई कॉमन है तो वह वो हम पहले बाहर ले लेंगे। Then हमारे पास क्या बचेगा, x square minus x plus two y x minus two y. ये वही प्रोसीजर है जो हम लोगों ने सिक्स पॉइंट टू में करना सीखा था। नेक्स्ट हमने क्या करना है कि हमारे पास जो चारों टर्म्स हैं इनके हम लोगों ने पेयर बना लेने हैं। जैसे फर्स्ट पेयर हमारा बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का और नेक्स्ट हमारा पेयर बनेगा two y x minus two y का। अब एक्स स्क्वायर माइनस एक्स में से एक्स को मना सकता है, वो हमने ले लिया। हमारे पास क्या बचेगा, एक्स माइनस वन हमारे पास बाकी बचेगा, प्लस टू ऐसे रहेगा और ये जो पेयर है इसमें से हमारे पास टू वाई कॉमन आ जाएगा। जब हम टू वाई कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास इन दोनों टर्म्स में से क्या बचेगा, एक्स माइनस वन। अगेन इसमें से कॉमन आ रहा है एक्स माइनस वन और बाकी हमारे पास बच जाएगा एक्स प्लस टू वाई। ये टू वाई जो हमने पहले कॉमन लिया था ये एज इट इज़ हम लोग साथ लिखते जाएंगे। देन हमारा जब हम इन चारों टर्म्स को फैक्टराइज करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा two y into x minus one into x plus two y.